हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है विमा एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस दो किसके अनुरूप हो सकती है? तो हमारे ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। तो चलिए हम देखते हैं, one by one option check करते हैं। तो अगर हम ऑप्शन ए की बात करें तो एक बल द्वारा किया गया कार्य, यानी हमसे कार्य की बात कर रहा है, कार्य हमारा कितना होता है एफ इंटू डी। अगर हम एफ की बात करें तो एफ की विमा क्या होती है, ये होती है हमारा एम एल टी की पावर माइनस दो और डी, डी को हम किसमें लेते हैं, मीटर में, तो ये हमारा आ गया। तो यहाँ से देखिए ये हमारा आ जाएगा एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो। तो देखिए इन दोनों का विमा मैच नहीं खा रहा है, यानी हमारा ऑप्शन ए नहीं है। अब ऑप्शन बी देखें, रैखिक संवेग, तो ये हमारा हो गया एम इंटू वी. अब यहाँ से देखें एम इंटू वी, तो एम को हम किसमें लेते हैं, मास हमारा है एम को, एम और वी क्या है, वेग है, तो ये हो गया हमारा एल टी की पावर माइनस वन। तो यहाँ से देखिए ये हमारा निकल के आएगा एम एल टी की पावर माइनस वन। अब यानी ये देखें तो ये भी मैच नहीं खा रहा है, यानी ये हमारा गलत है। अब ऑप्शन आइए सी को देखते हैं, दाब। दाब क्या होता है बच्चों, बल बटे क्षेत्रफल होता है ये। तो यहाँ से बल का देखें, बल हमारा होता है एम एल टी की पावर माइनस दो और क्षेत्रफल है एरिया, यानी ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब मीटर का स्क्वायर, तो ये एल का स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए ये हमारा आ जाएगा एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस दो। तो हम देखें हमारा ये दोनों विमा जो है सेम है, यानी हमारा ऑप्शन जो है करेक्ट है। तो चलिए हम इसी साथ डी को भी चेक कर लें, ऊर्जा प्रति आयतन। तो ऊर्जा का जो होता है बच्चों M L M L square T की पावर माइनस दो और आयतन का कितना हो जाएगा, आयतन का हो जाएगा बच्चों ये पावर तीन हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये हमारा आ जाएगा एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस दो। देखें तो एम एल, हाँ तो ये हमारा आ गया, यानी अगर हम देखें तो ये भी हमारा सेम ही है। तो हमारा जो है ये ऊर्जा प्रति इकाई की आयतन का भी सेम ही आएगा, यानी इसके जो आंसर है सी तथा डी होंगे। Thank you.